Hello friends, this is S P Singh and welcome to Smarter EveryDay. Dear friend, आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स कंटिन्यू मैसेज कॉल कर रहे थे और पूछ रहे थे कि सर हमको B.Ed 1st Semester के नोट्स चाहिए तो कैसे मिलेंगे, क्या प्रोसेस है। तो डियर फ्रेंड, मैं आपको बोल रहा था कि नोट्स आपके प्रिपेयर हो रहे हैं और प्रिपेयर हो चुके हैं, तो अभी आपको नोट्स कैसे लेने हैं, किस किस सब्जेक्ट्स के आपको नोट्स मिलेंगे और हमारे नोट्स कैसे रहेंगे, ये सारी डिटेल आपको इस वीडियो में मिलने वाली है, ठीक है। और लास्ट में हम अपना नंबर देंगे जिसके माध्यम से आप हमें मैसेज कर सकते हैं। तो देखिए, आपको कंप्लीट नोट्स मिलेंगे। हमारे नोट्स लेने के बाद आपको मार्केट से बाहर से ना तो कोई किताब खरीदने की ज़रूरत है, ना तो कोई इजी नोट्स खरीदने की ज़रूरत है, यानी कि कुछ भी खरीदने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप हमारे नोट्स लेते हैं तो उसके बाद पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी, पूरी जिम्मेदारी एसपी सर की, Smarter EveryDay की होती है, ठीक है। आपको बाहर से कुछ भी लेने की आवश्यकता नहीं होती है। सभी यूनिवर्सिटी के नोट्स देखिए, B.Ed 1st Semester में मोस्टली जो सब्जेक्ट्स हैं वो कॉमन है, ठीक है। तो कह सकते हैं कि आप भारत में किसी भी यूनिवर्सिटी से देख रहे हो, आपको नोट्स जो है यहाँ से मिल जाएंगे। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं। देखिए, जैसा कि हम बात करें पहले कानपुर और लखनऊ की, ठीक है। जैसे कि ये लखनऊ यूनिवर्सिटी का सिलेबस है B.Ed 1st Semester का, और ये कानपुर यूनिवर्सिटी CSJM महाराज यूनिवर्सिटी कानपुर के हैं। ये देखिए, फर्स्ट सेमेस्टर में यहाँ भी फिलोसॉफिकल पर्सपेक्टिव ऑफ एजुकेशन है, यहाँ भी फिलोसफी और सोशियोलॉजिकल पर्सपेक्टिव ऑफ एजुकेशन है। यहाँ सोशियोलॉजिकल का पेपर अलग है और यहाँ इसी में इंक्लूड है। यहाँ पे साइकोलॉजी है और यहाँ पे जो है साइकोलॉजी का सेकंड पेपर है। तो ये जो तीन कंपलसरी पेपर थे ये यहाँ भी सेम है और यहाँ भी सेम है। यहाँ भी फिलोसफी है, सोशियोलॉजी है और साइकोलॉजी है। यहाँ भी फिलोसफी है, सोशियोलॉजी है, साइकोलॉजी है, ठीक है। इसके बाद जो यहाँ पे थर्ड पेपर है वो टेक्नोलॉजी का है, जो कि इसमें नहीं है, लेकिन ये हम कंप्लीट कराएंगे, इसकी पीडीएफ भी आपको प्रोवाइड कराएंगे। यहाँ पे नहीं है तो ऐसा नहीं कि हम नहीं देंगे, ये भी प्रोवाइड कराएंगे, ठीक है। उसके बाद देखिएगा, यहाँ वैल्यू एंड पीस एजुकेशन है, यहाँ भी वैल्यू एंड पीस एजुकेशन है। जो बच्चे कानपुर में इंक्लूसिव एजुकेशन लेते हैं उनको भी नोट्स प्रोवाइड कराएंगे, ठीक है। और यहाँ पे अगर आपका इनोवेशन इन एजुकेशन है तो इसके भी नोट्स प्रोवाइड हम कराएंगे, ठीक है। याद रहे कि जो नोट्स हम देंगे वो यहाँ पे सिर्फ इंक्लूसिव एजुकेशन और वैल्यू एंड पीस एजुकेशन के देंगे कानपुर में, और लखनऊ में value, value and peace education और इनोवेशन एजुकेशन के नोट्स प्रोवाइड कराएंगे। यानी कि पेपर जो आपके हो गए 3 और 1 4, आपके 4 पेपर हो गए लखनऊ में फर्स्ट सेमेस्टर में जिसके हम नोट्स देंगे, और कानपुर में आपके 3 और एक पेपर आपका ऑप्शनल यहाँ से, 4 पेपर आपके यहाँ से हो गए, ठीक है। 4 पेपर के नोट्स आपको यहाँ कानपुर के भी मिलेंगे, लखनऊ के भी मिलेंगे। बात समझ में आ गई, ठीक है। एक ऑप्शनल आपका यहाँ से रहेगा, एक ऑप्शनल आपका यहाँ से रहेगा। अब आप किसी भी यूनिवर्सिटी से देख रहे हो, जैसे काशी विद्यापीठ के बहुत सारे स्टूडेंट्स मैसेज करते हैं, या जैसे और भी यूनिवर्सिटीज हैं, अगर आपका पेपर फिलोसफी का है, अगर आपके पास सोशियोलॉजी है, पर्सपेक्टिव ऑफ एजुकेशन, अगर आपके पास साइकोलॉजी है, अगर आपका पेपर टेक्नोलॉजी का है, तो आप मैसेज कीजिए, यूनिवर्सिटी का नाम बताइए, हम आपको रिप्लाई करेंगे, बताएंगे कि कैसे आपको नोट्स मिलेंगे। ठीक है, आप देखिए मैं आपको समझा देता हूं कि नोट्स कैसे मिलने हैं। और दूसरी बात यह है कि जैसे जब आप नोट्स हमारे लेंगे तो उसके लिए क्या होगा कि पहले आपको जैसे चार पेपर यहाँ है, चार पेपर यहाँ है, चार पेपर की फीस जो है वो आपको जब आप मैसेज करेंगे तो आपको बता दी जाएगी। या आप परेशान क्यों हो, मैं आपको बता देता हूँ। चार पेपर की फीस आपकी 300 रहेगी। तीन सौ रुपये में आपको कंप्लीट नोट्स दिए जाएंगे जिसमें आपको बाहर से कुछ भी लेने की आवश्यकता नहीं रहेगी। ओके, तीन सौ रुपये फीस वन टाइम पे करनी है और इसको कंप्लीट नोट्स आपको इसमें मिलेंगे। दूसरी बात आपको बताते हैं, जब आप हमें फीस पे करेंगे तो उसके बाद आपको क्या होगा कि ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा। हमारे पास Whatsapp में ग्रुप बना दिए जाते हैं पेड स्टूडेंट्स के लिए। मैं आपको दिखा देता हूं कि किस तरीके के ग्रुप्स बनाए जाते हैं। यहाँ पे मैं आपको पूरी डिटेल समझाने की कोशिश कर रहा हूं। देखिए जैसे यहाँ पे एलके यूनिवर्सिटी पेड ग्रुप, अब ये लखनऊ यूनिवर्सिटी का पेड ग्रुप है। देखिए इसमें ये क्या है, ये नोट्स इसमें शेयर किए गए हैं, यानी कि बच्चे पहले ऐड हो गए हैं, फिर जैसे जैसे कंटेंट रेडी होता रहता है उनको फॉरवर्ड कर दिया जाता है। ठीक है, जैसे आप ये समझ रहे हैं पेड थर्ड सेमेस्टर ग्रुप का है, थर्ड सेमेस्टर का ग्रुप है, तो इसमें जैसे जैसे नोट्स हमारे प्रिपेयर होते हैं वैसे वैसे स्टूडेंट्स को फॉरवर्ड कर दिया जाता है। और दूसरी बात और भी आपको दिखाते हैं, यहाँ पे आप देख रहे होंगे second year group number eight, second year group number seven, Agra group number three, इस तरीके के नोट्स इस तरीके से पूरे ग्रुप बना दिए जाते हैं। ग्रुप में आपको ऐड कर दिया जाता है। फिर जितना कंटेंट कंप्लीट होता है वो आपको तुरंत फीस आप पे करेंगे, तुरंत आपको फॉरवर्ड किया जाएगा जितना कंप्लीट है। बाकी आपको जैसे जैसे कंप्लीट होता रहता है पर डे आपको कंटेंट मिलता रहता है। जैसे सेकेंड ईयर ग्रुप नंबर एट है, है ना, अब इसमें जैसे नोट्स शेयर किए गए होंगे, पुराने ग्रुप है, second year group number eight, तो सेकेंड ईयर का एग्जाम तो हो ही गया। ठीक है, इस तरीके से second year group number eight, second group Agra number, Agra का ग्रुप नंबर ग्रुप है, ग्रुप नंबर थ्री है ये। तो इसमें इस तरीके से नोट्स जो है इसमें सारे देखो शेयर किए गए हैं, है देखिएगा। तो आपको नोट्स इस तरीके से ग्रुप के माध्यम से मिलते रहेंगे, है ना। तो ये सारा कंटेंट इसमें शेयर किया जाता है। तो आपने समझ लिया किस तरीके से ग्रुप्स बनाए जाते हैं और उसमें आपको ऐड किया जाता है, जितना जो कंटेंट हमारा प्रिपेयर है, कंप्लीट है, वो आपको फॉरवर्ड कर दिया जाता है। अब मैं आपको दिखा देता हूं कि हमारे नोट्स किस तरीके के रहेंगे। ये देख रहे हैं आप बीएड, इसमें लिखा हुआ है B.Ed 1st semester या B.Ed फर्स्ट ईयर पेपर है आपका, शिक्षा के दार्शनिक परिप्रेक्ष्य या दर्शन शास्त्र का पेपर है। ठीक है, ये पेपर फर्स्ट हो सकता है आपके यहाँ, सेकंड भी हो सकता है कुछ यूनिवर्सिटीज में।
इसमें सबसे पहला टॉपिक आपका आता है एजुकेशन का, शिक्षा का। तो इस तरीके से पूरा कंटेंट तैयार किया गया है। इसकी एक क्लास हो चुकी है जिसमें मैंने इसको पढ़ाया भी है। शिक्षा का शाब्दिक अर्थ क्या होता है। अच्छा, सबसे बड़ी बात यह है कि हमारे नोट्स लेने के बाद आपको जो फालतू की चीजें बुक्स में बहुत सारी दी जाती हैं वो पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। आप कम से कम समय में ज्यादा से ज्यादा पढ़ करके आप अच्छा स्कोर कर सकते हैं। हमारे नोट्स पढ़ करके स्टूडेंट्स जो है 91% हाईएस्ट मार्क्स जो है बीएड में वो ला चुके हैं। आप भी इतने मार्क्स गेन कर सकते हैं क्योंकि इसमें सिर्फ इंपॉर्टेंट चीज़ें, जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं वही आप तक शेयर की जाती हैं। आपको एग्जाम्पल दिया जाता है, आपको पिक्चर्स के माध्यम से समझाया जाता है। तो इस तरीके के संकुचित अर्थ हो गया शिक्षा का। व्यापक अर्थ में जाएंगे, व्यापक अर्थ की अलग जैसे पिक्चर्स होंगी। व्यापक अर्थ में क्या होता है शिक्षा, जैसे जीवन भर हम सीखते रहते हैं, खेल खेल में सीखते हैं, कहीं शादी मैरिज पार्टी में गए वहां सीख रहे हैं, दो, दोस्तों के साथ बैठे हैं वहां भी सीख रहे हैं। अच्छा, इस उम्र में इस व्यक्ति को एग्जाम तो देना नहीं है लेकिन फिर भी पढ़ाई कर रहे हैं, ये यहाँ से भी सीख रहे हैं, ये यहाँ से भी सीख रहे हैं। तो इस तरीके से पिक्चर्स के माध्यम से आप समझ पाएंगे चीज़ों को बहुत ही आसान तरीके से, है ना। तो हर एक चीज़ को बहुत ही विधिवत तरीके से कंप्लीट किया गया है नोट्स में। अगर आप जो है फीस पे करते हैं, देखिए आप हमें इस नंबर पर मैसेज करेंगे 9628182649, ठीक है, 9628182649, इस नंबर पर मैसेज कीजिएगा, Whatsapp कीजिएगा। अगर Whatsapp रिप्लाई मिल जाता है ठीक है, नहीं तो आप जो है कि कॉल कर लीजिएगा। बहुत सारे स्टूडेंट्स का मैसेज आता है तो आप कॉल करके और जानकारी ले सकते हैं। बाकी आप मैसेज कीजिएगा, अपनी यूनिवर्सिटी का नाम डालिए, ठीक है। कानपुर और लखनऊ के हैं तो आपको सब्जेक्ट लिखने की जरूरत नहीं है। अगर आप किसी अदर यूनिवर्सिटीज के हैं तो आपको आपके सब्जेक्ट्स लिखने की जरूरत है, ठीक है। चार सब्जेक्ट की पीडीएफ आपको मिलेगी लखनऊ कानपुर के अकॉर्डिंग, जिसकी फीस आपकी 300 होगी, ठीक है। बाकी किसी भी प्रॉब्लम के लिए आप हमें दिए गए नंबर पे मैसेज कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं।